नमस्कार, Logical Agro Gyan में आप सब दर्शकों का स्वागत है। आज मैं यहाँ पर आपको काउली ब्रोकाउली खेती आ, कैसे लगाते हैं और इस वीडियो से आपको बहुत जानकारी मिलने वाला है। आप यहाँ पर देख रहे हैं बहुत बड़ा बड़ा पौधे हम यहाँ पर लगा रहे हैं और ये पौधे होगा या नहीं होगा आपका ये जिज्ञासा हो सकता है। यही पौधा हमने कई दिन के आगे लगाया था तो ये ये पौधा इतना अच्छा हो गया। और कोई पौधा हमने इसको नर्सरी करके ब्याड़ में ही रख रहे हैं और इसको ऐसे करके लगाए हैं और आपका जिज्ञासा हो सकता है ये पौधा होगा या नहीं होगा। ये थोड़ा सा पौधा फिर हमने क्या किया, इसको उम्र उतना नहीं हो रहा है और इसको हमने नर्सरी नहीं किया, ब्याड़ से डायरेक्ट यहाँ पर ले आके लगा रहे हैं। और इतना बड़ा पौधा भी हो सकता है आ, और ये कितना होगा, कैसे होगा, क्या करना पड़ेगा इसको बनाने के लिए, ये आपका जिज्ञासा हो सकता है। और दर्शकबिन, आपका आज ये वीडियो देखने के बाद सब जिज्ञासा मिट जाएगा और ये बिरुवा बड़े बचेगा जो हमने इसको मॉर्निंग के टाइम से इसको लगा रहे हैं। आपने बिरुवा जब भी लगाना चाहिए तो आ, आपका पूर्ण अनुभव नहीं है तो आपने दोपहर के आपको साँझ के चार बजे के बाद ही, तीन बजे के बाद ही लगाना चाहिए। और हम का ये पूरा अनुभव है तो हम मॉर्निंग के टाइम से ही ये लगाते हैं और मौसम देख के भी लगाते हैं। और इसको कैसे लगाना चाहिए और इसको आपको बहुत बड़े बड़े एरिया में लगाना है और आपको ये बहुत सारे खेती करना है बीघा बीघा में, तो आपने मॉर्निंग से ही इसको लगाना चाहिए और आपको काम भी आपका समाप्त करना चाहिए। आप यहाँ पर देख रहे हैं ये बड़े बड़े पौधे हम लगा रहे हैं और ये पौधे भी हमारा जो जितना ये शुरू में हम लगाते हैं उतना ही होता है। और हमारा यहाँ पर खेत का तैयारी नहीं हुआ था, हमने वहाँ पर धान खेत किया था और धान का आ, हमने हमने यहाँ पर क्या लॉजिक लगा रहा है कि आ, हमारे इधर पौधे को हम बड़ा करके रेडी कर रहे हैं और उधर हमने धान खेत को खाली कर रहे हैं और हमको जल्दी फलाने से हमको भाग आएगा और इसको मूल्य भी आएगा। इसलिए हमने क्या किया, पौधे को नर्सरी किया, ब्याड़ में लगा के इसको बड़ा किया और पातला करके लगाया और इसके बाद हमने इसको एक बड़ा बड़ा बना के यहाँ पर इसको लगा रहे हैं। और हमने इसको लगाने से पहले हमने ज़मीन में अच्छी तरह से मल खाद का उपयुक्त एक विधि हमने यहाँ पर बनाना चाहिए। ज़मीन में मल का पर्याप्त मात्रा होना चाहिए। जब भी हम पौधे को ऐसे करके लगाते हैं तो पौधे ने तुरंत मल लेके उसका जो जितना फल होना चाहिए उतना फल होना संभव है। अभी जो खेत में ऐसे करके पौधे लगाते हैं तो उस बात में आपका यहाँ पर मल बहुत अच्छी तरह से पहले हमने रोटावेटर लगा के इसको ट्रैक्टर लगा के इसको वहाँ पर लगाना चाहिए। उसके बाद ही आपका ये ये बड़ा बड़ा जो पौधे है वो भी होता है। पौधे लगाने के टाइम में मैंने यहाँ पर बहुत सारे वीडियो बना के डाल रहा हूँ। पौधे लगाने टाइम में आपने जो जड़ा का थोड़ा सा ऊपर का भाग होता है उतना ही आपने मट्टी से ढाकिए, थोड़ा सा ऊपर ढाकेंगे तो आपका फंगिसाइड से सड़ के मरेगा। आपका ये करना चाहिए कि आपने जब भी पौधे लगाने के टाइम में लगाने के साथ ही आपने एक लीटर के अंदर आपने यहाँ पर पानी को डालना पड़ेगा। मैंने जहाँ पर खेत था, धान का खेत था, वहाँ पर मैंने क्या किया था, मैंने वहाँ पर सौ ग्राम पानी के प्रयोग से वो बिरुवा को मैंने बचाया था। अभी ये जोत खन के जगह है, यहाँ पर चिस्यान का मात्रा उतना नहीं है, इसलिए हमने ये बिरुवा को एक लीटर पानी डालते हैं। और आपने एक लीटर पानी नहीं डालेंगे तो पानी बहुत सारा नहीं डालेंगे तो ये मर के जाएगा। इसलिए लगाने के ही टाइम में हमने हम लगाते जाते हैं और पानी डालते जाते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है। और ऐसे करके बृहत रूप में लगाने के लिए इसको सिंचाई करना पड़ेगा। इसको सिंचाई करने के लिए आपका जो ये, ये टेक्निक है पाइप से हमारा यहाँ से 200 मीटर दूरी से हमने ये पाइप लाके यहाँ पर लगा रहे हैं। और यहाँ पौधे देख रहे हैं आपने जो हम मॉर्निंग के टाइम में लगाया था और इसको सिंचाई भी किया था, पानी भी किया था, फिर भी ये मरने के जैसे देख रहे हैं और ये नहीं मरेगा क्योंकि हम इसको मॉर्निंग के टाइम में फिर मैंने ये वीडियो के कंटेंट के अंतिम में जो ये बिरुवा मॉर्निंग के टाइम में कैसे देखता है, अभी तो ये ऐसा है, ये भी मैं अपडेट कर रहा हूँ। अभी आप यहाँ देख रहे हैं बिरुवा लगाने के टाइम में आपने जब सूखा ज़मीन है आपका, वहाँ का थोड़ा सूखा माटा मट्टी है उसको निकाल के फेंक दीजिए और अंदर का जो चिसा माटा है, जो पानी वाला माटा है, जो ज़मीन का चिसियान है, वहाँ पर आपने बिरुवा को अच्छी तरह से दबा के लगाइए और बड़ी ऊपर तक आपने नहीं ढाकिए, जड़ा का जितना भाग है उतना से थोड़ा ऊपर तक आपने ढाक के लगाइए और ऐसे करके लगाएंगे तो आपका बिरुवा हंड्रेड परसेंट सक्सेस होगा। और हमने ये लॉजिक क्यों करते हैं, कभी-कभी हमने बिरुवा को पौधे को थोड़ा बड़ा बनाते हैं क्योंकि हमने अभी खेत खाली करेंगे, अभी बिरुवा जगाएंगे, आ, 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 उसको जमाएंगे, लगाएंगे तो क्या होगा, हमका ये लेट में निस्केगा। और हमने पौधे को पहले ही हमने तैयार करेंगे तो अभी हम इसको खेत में लगाएंगे, रोपेंगे तो ये क्या होगा, जल्दी होगा। और उसमें मल अच्छी तरह से होना चाहिए। आपने काउली, बंदा और ब्रोकाउली और फूलगोभी लगाते हैं तो आपको बोरन और बोरेक्स आप कभी मत भूलना, इसको डालना है। और बोरन से बहुत उसका खनिज पदार्थ मिलेगा और बोरेक्स से इसको सफाई मिलेगा और सभी सभी तत्वों का मल का पोटास, यूरिया, डीएपी, इस सभी तत्वों का मल का ग्रहण करने का क्षमता बिरुवा में उत्पन्न होगा। और ऐसे करके आपने बिरुवा पौधे को लगाने के टाइम में सिंचाई करना चाहिए। अभी दर्शकों, मैं यहाँ पर मॉर्निंग के टाइम में आ रहा हूँ और मॉर्निंग के टाइम में मैं ये पौधे जो कल में लगाया था वो पौधे को मैं अभी दिखा रहा हूँ, ये पौधे कैसे हो रहा है। आपने यहाँ पर देख रहे हैं ये पौधे अभी बाँच रहे हैं, अभी इसको आगे बढ़ने का एक शक्ति प्राप्त हो रहा है। अभी कोई कोई पौधे अभी थोड़ा सा वो कमज़ोर हो रहा है, अभी ये सब कुछ बाँचेगा, दो दिन के अंदर ये भी सब सही आएगा। हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट पौधे यहाँ पर बाँचेगा। ये मॉर्निंग के टाइम में है जो हम ऐसे करके पौधे को अच्छी तरह से सफल कर सकते हैं। आपने पौधे लगाएं और लगाने के टाइम में आपने आधे लीटर एक लीटर पानी उसमें अच्छे तरह से डाल दीजिए और पौधे थोड़ा सा बड़ा है तो कुछ भी नहीं मरेगा पौधे, और थोड़ा सा स्मॉल है, कमज़ोर है तो आपने इसको सांझ पका चार बजे के बाद में ही आपने लगाना चाहिए। ऐसे करके हम खेती कर सकते हैं। अपने ये यहाँ पर अपने आ, ये यूट्यूब चैनल में Logical Agro Gyan में कृषि संबंधी के बहुत सारा टेक्निक, बहुत सारा ज्ञान, अनुभव प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए हमारा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, आगे बढ़ाइए, साथ दीजिए और हम भी आपको बहुत बहुत कृषि संबंधी का टेक्निकल नॉलेज इस यूट्यूब चैनल में डाल के आपको ज्ञान दूंगा और भरपूर ऐसा ज्ञान मिलेगा जिस ज्ञान से आप घर में बस के व्यवसायिक बन सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, आगे बढ़ सकते हैं, अपना आपका जीवन उस पर उगा सकते हैं और आप बहुत सारे प्रगति कर सकते हैं। इसे करके हम आगे बढ़ सकते हैं। आपने वीडियो अंतिम तक देख लिया दर्शक वीर, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद और आपका बहुत बहुत प्यार। और आगे मैं फिर इस विषय में सब कुछ विषय में अपडेट करूंगा। धन्यवाद। जय कृषि।